नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगातार एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा राजस्थान के क्षेत्रों पर मौसम। आज 21 दिसंबर है। 21 दिसंबर की बात करें तो बीकानेर संभाग और जयपुर संभाग के जिलों पर आज सुबह कई जिलों पर कोहरा छाया रहा घना, जो गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर के उत्तरी भाग है, चूरू है, झुंझुनू है, इन जिलों पर देखा जाए तो घना कोहरा छाया रहा। लेकिन अगले तीन से चार दिनों के दौरान और कोहरा छाया रहने की संभावना है, जो कि 22, 23 और 24 दिसंबर तक इन जिलों पर काफ़ी कोहरा छाया रहने की संभावना है। अब लगभग राजस्थान के 26 जिलों पर 25 दिसंबर तक लगातार तापमान में गिरावट आएगी। न्यूनतम तापमान और अधिकतम तापमान में दोनों ही तापमानों में गिरावट आने की संभावना है। लेकिन चौबीस दिसंबर से एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो रहा है, उसके प्रभाव से 25 दिसंबर से लगाकर 30 दिसंबर के बीच में लगभग राजस्थान के संपूर्ण जिलों पर देखा जाए कहीं हल्के कहीं कपासी बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। आज भी देखा जाए तो कई जिलों पर बादल छाए हुए हैं। गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर के उत्तरी भाग हैं, चूरू, झुंझुनू, सीकर, अलवर, जयपुर, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, कुछ नागौर के क्षेत्र हैं और टोंक के भागों पर देखा जाए तो हल्की परत वाले बादल बने हुए हैं। तो सबसे पहले दक्षिण पश्चिम जिलों की बात कर लेते हैं। आगामी एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, पाली, जालोर, सिरोही के क्षेत्र पर अगले 24 घंटों तक ज़्यादातर क्षेत्रों में तीखी धूप खिली रहेगी। वह ज़्यादातर क्षेत्रों में उतरी रहेगी। अधिकतम तापमान 22 डिग्री के आसपास रहेगा और न्यूनतम तापमान 12 से 13 डिग्री के आसपास रहने की संभावना है लगभग 25 दिसंबर तक। लेकिन 25 दिसंबर के बाद में और तापमान में फिर से बढ़ोतरी होगी, सर्दी की गतिविधियाँ कमज़ोर रहेगी और दिन में देखा जाए तो काफ़ी बादल छाए रहने की संभावना है, जो कि चौबीस दिसंबर से एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो रहा है, उसके प्रभाव से चौबीस दिसंबर से लगाकर इकतीस दिसंबर के बीच में लगातार जोधपुर संभाग के जिलों पर भी बादलों की आवाजाही बनी रहेगी और छुटपुट जगहों पर देखा जाए तो कहीं कहीं हल्की बहुत सारे भी देखने को मिलेगी। उदयपुर और कोटा संभाग के जिलों की बात करें तो यहाँ पर भी अगले चौबीस घंटों तक का मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में शुष्क बना रहेगा, किसी भी प्रकार की बारिश की संभावना नहीं है। यहाँ पर देखा जाए तो अधिकतम तापमान लगभग बाईस से तेईस डिग्री के आसपास रहेगा और न्यूनतम तापमान दस डिग्री के आसपास रहने की संभावना है। जो बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ सभी जिलों पर तापमान स्तर बना रहेगा। अधिकतम तापमान बाईस से तेईस डिग्री के आसपास और न्यूनतम तापमान बारह से तेरह डिग्री के आसपास रहेगा। लेकिन आने वाले सिस्टम की असर है जो कि इन जिलों पर भी देखने को मिलेगा, जो कि सत्ताईस और अट्ठाईस दिसंबर के आसपास में उदयपुर और कोटा संभाग के जिलों पर भी बादलों की आवाजाही बने रहने की संभावना है।
जयपुर, भरतपुर, अजमेर संभाग के जिलों की बात करें तो यहाँ पर भी देखा जाए तो मौसम में बदलाव आने की संभावना है लगभग 25 दिसंबर से। आज भी देखा जाए तो कई जिलों पर बादल बने हुए हैं। यहाँ पर देखा जाए झुंझुनू, सीकर, अलवर, जयपुर, दौसा, अजमेर, टोंक और सवाई माधोपुर के क्षेत्र हैं, करौली हैं, भरतपुर हैं, धौलपुर के इलाकों पर हल्की परत वाले बादल बने हुए हैं। लेकिन कल भी देखा जाए तो बाईस, तेईस और चौबीस दिसंबर के दायरे में भी हल्के बादल बने रहने की संभावना है। 25 दिसंबर से फिर से बादलों की आवाजाही बढ़ेगी। 27 और 28 दिसंबर के आसपास में कहीं कहीं कपासी बादलों की आवाजाही भी देखने को मिलेगी। बीकानेर संभाग के जिलों की बात करें तो बीकानेर संभाग के जिलों पर भी मौसम में बदलाव आने की संभावना है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण 25 दिसंबर से लगाकर 31 दिसंबर के बीच में यहाँ पर भी कहीं कहीं हल्की बारिश भी देखने को मिल सकती है। लेकिन आज सुबह से देखा जाए तो यहाँ पर काफ़ी जगहों पर घना कोहरा छाया रहा। गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू और कुछ झुंझुनू के क्षेत्र हैं। लेकिन कल यानी बाईस, तेईस और चौबीस दिसंबर के तीन दिनों के दौरान लगातार कोहरा छाए रहने की संभावना है। लेकिन 25 दिसंबर से फिर से मौसम खुला होने की संभावना है। बाईस तेईस के दायरे में देखा जाए तो जोधपुर संभाग के जिले हैं, कुछ जयपुर संभाग के जिलों पर भी हल्के कोहरे छाए रहने की संभावना है। तापमान में लगातार गिरावट आएगी। तो ऐसा रहेगा लगभग अगले 24 घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्रों पर मौसम। जय हिंद, जय राजस्थान।